हेलो बच्चों, I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में कंप्लीटली व्यस्त होंगे। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं आपके क्लास टेंथ के साइंस में जो पार्ट फिजिक्स वाला है, फिजिक्स का पार्ट जो है उसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं लाइट का चैप्टर। कैसा? लाइट का चैप्टर। इस लाइट के चैप्टर में हम जानने की कोशिश करेंगे रिफ्लेक्शन क्या होता है एंड रिफ्रैक्शन क्या होता है। तो आज इस वीडियो में हम रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन स्टार्ट करेंगे। उसके बाद देखो लाइट दो पार्ट में पढ़ा जाता है, एक तो होता है रिफ्लेक्शन, एक होता है रिफ्रैक्शन। तो पहले हम रिफ्लेक्शन कवर कर लेंगे और उसके एप्लीकेशन देख लेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम रिफ्रैक्शन और उस, उसके एप्लीकेशन देखेंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्या, रिफ्लेक्शन। तो वीडियो को एंजॉय करिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी मिल जाएगी। अगर जो बच्चे मैथ्स पढ़ रहे हैं उनके लिए क्या है, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे कंप्लीट मैथ्स कराया जा रहा है, मैं ही करा रहा हूँ वहाँ पे मैथ्स, तो उसको जाके अच्छे से देखिए। उससे क्या होगा, आपको बेसिक टू जीरो, मतलब जीरो टू हाई, मतलब फाउंडेशन बैच की तरह एक तरह देखा जा रहा है वो। तो आपका क्या होगा, आपका कंप्लीट मैथ्स कराया जा रहा है वहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आपको कुछ देने की जरूरत नहीं है, बस आप क्या दीजिए, अपना टाइम दीजिए। टाइम मीन्स अपना नॉलेज लेने के लिए भाई कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, तो टाइम देना पड़ेगा किसी भी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट के भी अपना क्या, लाइट। देखो हम लाइट पढ़ेंगे, लेकिन लाइट को जानना, व्हाट इज द लाइट, सबसे पहला आता है what, what is the light. और लाइट को पढ़ने के लिए हम अलग से फिजिक्स थोड़ी पढ़ते हैं। तो लाइट को पढ़ने के लिए जो फिजिक्स यूज की जाती है उसको बोलते हैं ऑप्टिक्स। क्या बोलते हैं? ऑप्टिक्स। मतलब स्टडी ऑफ लाइट जो होती है उसको ऑप्टिक्स बोला जाता है। The branch of physics in which we study about the light and its properties, this part of physics is known as optics. मतलब ऑप्टिक्स के अंदर हम सिर्फ लाइट और उसके फिनोमिनन, उसके इफेक्ट, उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में स्टडी करेंगे। अच्छा, तब पूछेंगे सर ये लाइट क्या है? हम लाइट की स्टडी करेंगे, लाइट लाइट बार बार बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, लेकिन इस लाइट की मीनिंग एक्चुअल में है क्या? तो आप देखो, अगर इस रूम में लाइट ना हो, इस रूम में, जिस रूम में आप बैठे हो उस रूम में अगर डार्कनेस हो जाए तो आपको कुछ दिखेगा? बिल्कुल नहीं दिखेगा। मतलब लाइट आएगी, अगर बल्ब ऑफ कर लो अपने रूम का तो कुछ नहीं दिखेगा आपको, अगर अंधेरा है तो, है ना। तो अगर जैसे ही बल्ब ऑन किया तो कुछ ना कुछ हमारे आसपास चेंज हुए, चेंज होने से हमारे आजू बाजू की चीज़ें सब कुछ दिखने लगी, है ना। और जब चीज़ें दिखने लगी तो हमारे पास एक फैक्टर आया जिससे हमें चीज़ें दिखने लगी, वो फैक्टर बोला जाता है लाइट। अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें तो डिफाइन कैसे करेंगे? The factor by which we can see any object is known as a light. नहीं समझ में आया? मैंने ये बोला कि लाइट एक ऐसा फैक्टर है, एक ऐसी चीज है, एक ऐसा एनर्जी है जिसके द्वारा हम किसी भी ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, देख पा रहे हैं। क्लियर? तो light is the factor by which we can see any object, है ना, एनी पर्सन, कोई भी living object, non living object, किसी भी को हम देख सकते हैं, वो लाइट है। अच्छा सर, लाइट और रेज में क्या, लाइट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में क्या डिफरेंट है, ये सब तो हाई लेवल की चीज़ें हैं, मतलब थोड़ा ट्वेल्थ लेवल की चीज़ें हैं, लेकिन हमें उतना आगे नहीं जाना है, हमें सिर्फ लाइट के बारे में पढ़ना है। जो लाइट का रेंज होता है वो 4000 एंगस्ट्रॉम से 7800 एंगस्ट्रॉम का होता है। मतलब अगर इस इतने बीच में कोई जो एनर्जी है, जो स्पेक्ट्रम बन रहा है, उसी को हम लाइट बोलेंगे, अदरवाइज हम लाइट नहीं बोलेंगे उसको। तो लाइट की जो रेंज होती है वो, जैसे स्पेक्ट्रम मैक्सवेल ने बताया था कि बहुत सारे स्पेक्ट्रम निकलते हैं, ठीक है, जैसे गामा रेज हुई, मैग्नेटिक वेव्स हुई, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेटिक वेव्स हुई, गामा रेज हुई, बीटा रेज हुई, अल्फा रेज हुई, ये सब बहुत सारे स्पेक्ट्रम निकलते हैं। उसी में एक स्पेक्ट्रम निकलता है कि अपना लाइट वाला स्पेक्ट्रम, और ये जो लाइट वाला स्पेक्ट्रम निकलता है इसी को रेंज में रखा गया कि भैया इतने इतने रेंज के स्पेक्ट्रम को हम लाइट नाम दे दिए, है ना। जैसे class seven, class eight, class nine, class eight दिया जाता है ना हर एक ग्रेड का, तो सपोज एक क्लास टेंथ का कोई है, क्लास टेंथ के रेंज वाले को नाम दे दिया गया लाइट। तो लाइट का जो रेंज होता है वो उसकी वेवलेंथ कहाँ से कहाँ तक होती है, वो 4000 एंगस्ट्रॉम से लेके 4000 एंगस्ट्रॉम से लेके अगर 7800 एंगस्ट्रॉम तक है तो उसके बीच के स्पेक्ट्रम को हमेशा लाइट बोला जाता है। अगर ना समझ में आए तो कोई दिक्कत नहीं, ये आपकी आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, आपको नॉलेज होनी चाहिए, अदरवाइज एग्जाम में आपको ये नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं आपके सामने क्या लिखा है, लाइट की डेफिनेशन लिखी है और लाइट, लाइट में क्या क्या फिनोमिनन हो सकते हैं। And light reflects light that falls on it. An object मतलब जो कोई भी ऑब्जेक्ट होता है वो रिफ्लेक्ट करता है किसको, लाइट को, दैट फॉल्स ऑन इट जो उसके ऊपर गिरती है। This reflected light when received by our eyes enable us to see things. मतलब लाइट एक तरह का काज है, जब किसी ऑब्जेक्ट को वो गिरता है, लाइट क्या है, एक कॉज है, जब वो किसी ऑब्जेक्ट पे गिरता है वो ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होके हमारे आंखों पे पड़ता है तो चीज़ें हमें दिखाई देने लगती हैं। तो लाइट को ऐसे डिफाइन किया गया है। और सीधी सीधी बात, light is a factor by which we can see any object is known as light. सीधे सीधा डेफिनेशन है भाई, क्या दिक्कत है इसमें। तो लाइट का सबसे पहले आता है आपका चैप्टर में रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। एक्चुअल में रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है इसको ध्यान से देखना मेरे भाई। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है। Reflection of light is the phenomenon of bouncing back. Bouncing back, bouncing back की मीनिंग होती है वापस आना, ठीक है, बैक, बाउंसिंग बैक मतलब वापस आना। Of light in the same medium, medium मतलब जहां पे, मीडियम की भी मीनिंग समझाऊंगा मैं। ऑन स्ट्राइकिंग, स्ट्राइकिंग मतलब टकराना होता है, the surface of any object, किसी ऑब्जेक्ट के सरफेस पे। देखो इसका मीनिंग क्या है, अगर देखा जाए ये, ये बताना चाहते हैं कि जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता है, क्या जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता है ये एक क्या है, सरफेस, क्या है सरफेस, इसको नाम दे दिया हमने रिफ्लेक्टिंग सरफेस। क्या दे दिया, रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ठीक है।
इसका नाम दिया हमने रिफ्लेक्टिंग सरफेस। और ये अगर एयर है, ये अपना क्या है, एटमॉस्फेयर या एयर, इधर एयर भरा हुआ है और इधर वाटर है, क्या है, वाटर, ठीक है, वाटर है, ठीक है, ये एयर है, ये वाटर है। अगर कोई लाइट एयर से, यहाँ से एक हमने क्या जलाया, एक बल्ब जलाया, क्या जलाया, एक बल्ब जलाया, बल्ब से लाइट निकली, बहुत सारी लाइट रेज निकलेंगी, और जो लाइट रेज यहाँ पे गई और टकरा के बाव, मतलब स्ट्राइक होके इस प्लेन से, इस प्लेन से टकरा के इधर ही वापस आ जाए, मतलब एयर से गई थी तो एयर में फिर से वापस आ गई वो लाइट, तो सेम मीडियम में वापस आ गई। एयर है यहाँ पे मीडियम, मीडियम मतलब माध्यम, माध्यम मतलब जहाँ पे तुम हो किस मीडियम में हो। जैसे मछली किसमें रहती है भाई, ये मछली, मछली के लिए कौन सा मीडियम हो जाएगा, वाटर। अपने लिए तो एटमॉस्फेयर, इसमें बहुत सारी गैसेस हैं, कुछ भी हो सकता है, है ना। अगर बात किया जाए कि जो स्टार होते हैं वो कहाँ, उसका मीडियम क्या है, सर वैक्यूम है, वहाँ पे एयर प्रेजेंस भी नहीं रहता, है ना। तो मीडियम मतलब कोई स्पेसिफिक जहाँ पे हर एक चीज़ें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल क्या हो, कांस्टेंट हो, एक ही टाइप के डिस्ट्रीब्यूशन हो, वहीं को हम सेम मीडियम बोलते हैं। जैसे ये अगर मीडियम लिक्विड है तो लिक्विड ही होगा, अगर सॉलिड है तो सॉलिड होगा। अगर कोई चीज़ सॉलिड से जाके सॉलिड में आया तो उसके लिए सेम मीडियम वो हो गया। अगर कोई चीज़ एयर से जाके एयर में आ गया तो उसके लिए मीडियम सेम मीडियम एयर हो गया। बात समझ रहे हो? बिल्कुल। तो यही में इस, इसमें कोई चीज़ ना समझने वाली बात ही नहीं है, है ना। तो ध्यान से देखो, अगर कोई लाइट, अगर कोई लाइट एक मीडियम से जाके किसी सरफेस से टकराने के बाद फिर से उसी मीडियम में आ जाती है, इस पूरे फिनोमिनन को क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टिंग ऑफ लाइट। और जिस प्लेन से टकराई उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे एक लाइट गई है और एक लाइट वापस आई है, एक लाइट गई है, एक लाइट वापस आई है। जो लाइट गई है इसको बोलते हैं इंसिडेंट। क्या? इंसिडेंट। अच्छा, इंसिडेंट। और ये लाइट एक तरह की, देखो ये बताओ, एक चीज बताता हूं मैं कि ये जो लाइट होता है ना, ये जो लाइट होता है वो एक स्ट्रेट लाइन में चलता है। क्या चलता है? स्ट्रेट लाइन में। सर मैं कैसे मान लूँ कि स्ट्रेट लाइन में चलता है? तो उसके लिए एक एक्सपेरिमेंट मैं बताता हूँ। एक्सपेरिमेंट क्या है, ध्यान से देखो। जो एक्सपेरिमेंट है, अगर आपके पास दो तीन कार्ड बोर्ड हो, क्या हो, दो तीन कार्ड बोर्ड हो, रख लो काट के ऐसे, ठीक है, ये कार्डबोर्ड है आपके पास, और यहाँ पे पा-, यहाँ पे आपके पास एक कैंडल रखी हुई, जलती हुई कैंडल रखी हुई है, ठीक है, ये आपके पास एक कैंडल रखी गई हुई, और इसमें इस कार्डबोर्ड में आपने क्या किया, एक छेद कर दिया। क्या कर दिया, छेद कर दिया, और यहाँ से आप इसको देख रहे हैं, ये आपकी आँख हुई, क्या हुई, ये आपकी आँख हुई, और आँख से देख रहे हैं, और आँख में आँख से देख रहे हैं तो ये जब आँख से ये लाइट ऐसे जा रही जा रही जा रही जा रही, जा यहाँ पे आके पहुँचा रही है, तो आप देखोगे कि कितने भी कार्डबोर्ड अगर हम छेद करके लगा दे रहे हैं, मतलब होल करके लगा दे रहे हैं, तो यहाँ से हमें कैंडल की कैंडल दिख रहा है, ठीक है, कैंडल दिख रहा है। लेकिन जैसे ही ये कार्डबोर्ड थोड़ा सा नीचे किए, सपोज that ये कार्डबोर्ड कहाँ गया, थोड़ा सा नीचे आ गया, नीचे आ गया मीन्स आपकी कार्डबोर्ड थोड़ा यहाँ पे कर दिए, और जब यहाँ पे कर दिए कार्डबोर्ड को तो इसका होल यहाँ पे आ गया, तो लाइट अब, अब आपको कैंडल नहीं दिखेगी। अभी लाइट थोड़ी ऐसे आएगी, फिर इस बोलेगी हम यहाँ पे हैं हमारे पास, और फिर ऐसे थोड़ी जाएगी, ये फिनोमिना नहीं होता लाइट में। तो इसका मतलब इस एक्सपेरिमेंट से हमें यह पता चला कि जो लाइट होती है वो स्ट्रेट लाइन में चलती है। कैसे चलती है? स्ट्रेट लाइन में, ठीक है, स्ट्रेट लाइन में। जब ये स्ट्रेट लाइन में चलती है तो ये एक लाइन का नेचर शो कर रही है, और लाइन का जो कोई नेचर शो करे उसको क्या बोलते हैं, उसको हम रे बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? रे। तो मतलब हम लाइट के स्टडी को हम रे के, रे के हेल्प से कर सकते हैं। लाइट की स्टडी अगर हमें करनी हो तो हम उसको ज्योमेट्री के हेल्प से कर सकते हैं। तो ज्योमेट्री में इसका नाम क्या हो गया, रे, तो इसीलिए हम इसको क्या बोल देंगे भाई, रे। तो इंसिडेंट रे। और ये क्या हुआ, अब ये इंसिडेंट हुई है और ये लाइट वापस चली गई, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। अभी तक तो बेसिक चल रहा है, जो आपने सिक्स सेवन एट में पढ़ा था वही चल रहा है। तो कोई लाइट अगर एक मीडियम से जाके किसी सरफेस से टकराने के बाद या फिर किसी ऑब्जेक्ट से टकराने के बाद वापस उसी मीडियम में आ जाती है, तो वो फिनोमिनन जो होता है उसको रिफ्लेक्टिंग ऑफ लाइट बोलते हैं, फिर light of reflection of light बोला जाता है। और इस पूरे फिनोमिनन को बोला जाता है रिफ्लेक्टिंग, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। और जिस सरफेस से वो जाके टकराई है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस, और जो लाइट आई है उसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, और जो लाइट वापस गई है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। और ध्यान से देखना मेरे भाई, क्या देखना है आपको, जिस पॉइंट पे वो लाइट रे गई है, क्या जिस पॉइंट पे वो लाइट रे गई है उसको हम बोलते हैं point of incident, point of incident, ठीक है, point of incident, incident ray, reflected ray, और ये ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट जिस प्लेन से होते हैं उसको रिफ्लेक्टेड प्लेन बोलते हैं। कोई दिक्कत या फिर रिफ्लेक्टिंग सरफेस बोल सकते हैं, आपकी मर्जी, आप जो चाहो वो बोल सकते हो। अब और पढ़ने की कोशिश करते हैं। There are two types of reflection. जो रिफ्लेक्शन होता है वो दो टाइप्स का होता है। अच्छा, मीडियम मैंने समझा दिया, बाउंसिंग मतलब वापस आ गया, रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ऑब्जेक्ट, सब कुछ हो गया। अब इसको भी देख लो, जो there are two types of reflection, कौन सा? सबसे पहला आता है सर रेगुलर रिफ्लेक्शन। क्या आता है? रेगुलर रिफ्लेक्शन और स्पेक्यूलर रिफ्लेक्शन, ठीक है। सेकंड आता है इरेगुलर रिफ्लेक्शन या फिर डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। क्या? रेगुलर रिफ्लेक्शन और diffuse reflection. Sir regular reflection क्या होता है, इसको भी देख लेते हैं। जो हमने भी देखा कि रिफ्लेक्शन कितने टाइप्स का होता है। जो रिफ्लेक्शन होता है, जो रिफ्लेक्शन होता है रिफ्लेक्शन अपना कितने टाइप का आया? जो रिफ्लेक्शन हुआ सर, रिफ्लेक्शन तो अपना दो टाइप का आता है। एक तो होता है रेगुलर, क्या होता है? रेगुलर रिफ्लेक्शन, रेगुलर रिफ्लेक्शन, ठीक है। दूसरा है अपना क्या? Irregular reflection, irregular reflection. अब रेगुलर रिफ्लेक्शन इरेगुलर रिफ्लेक्शन में क्या डिफरेंस है सर? देखो रेगुलर जो रिफ्लेक्शन होता है आपको पता होना चाहिए, जो रिफ्लेक्शन होता है उसको होने के लिए एक प्लेन चाहिए कि नहीं चाहिए? अरे प्लेन चाहिए, तो इसके लिए प्लेन या ऑब्जेक्ट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? प्लेन या फिर ऑब्जेक्ट होना चाहिए। और सर इसमें भी रिफ्लेक्शन है तो इसके लिए भी क्या होना चाहिए? प्लेन या फिर एक ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अच्छा, जब ये प्लेन या ऑब्जेक्ट होगा तो इसका एक सरफेस होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर। और इसमें भी एक सरफेस होगा? जी बिल्कुल सर, सरफेस तो होएगा ही। तो अगर ये सरफेस, अगर ये सरफेस एकदम क्या है, अगर ये सरफेस एकदम स्मूथ है, क्या है? स्मूथ, मींस अगर इस पे गिरने वाली लाइट ये टोटल वापस चली जाती है एक ही डायरेक्शन में, मतलब जिस डायरेक्शन से आ रही है उस डायरेक्शन में चली जा रही है, मतलब और आजू बाजू कहीं नहीं जा रही है। जितना लाइट उस पर गिरी उतना लाइट इसने वापस कर दी, जितना लाइट इस पे गिरी उतना लाइट उसमें वापस कर दी। तो इसको बोलते हैं सर, ये एक स्मूथ प्लेन है। क्या है? Smooth plane. तो अगर ऐसा प्लेन जिसका, जिसपे जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस वो एकदम स्मूथ हो, तो ऐसे रिफ्लेक्शन को बोलते हैं क्या? रेगुलर रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन। कोई दिक्कत नहीं, मतलब जिस पे गिरी लाइट उसी एंगल पे वापस चली जाए ये। अगर कोई सरफेस क्या है, अगर कोई सरफेस खुरदुरा है मतलब रफ है, उस पे जो एक लाइट गिरेगी वो उसका एंगल कुछ पता ही नहीं है। अगर इस पे और दूसरी लाइट गिरी वो इधर भग जाएगी, और दूसरी गिरी तो वो क्या पता इधर भग जाए, है ना। तो इसका कोई पता ठिकाना नहीं मालूम, लेकिन इसका पता ठिकाना मालूम कि भैया अगर हम इसको ऐसे करते जाएंगे तो ये लाइट इसी डायरेक्शन में जाएगी, लेकिन इसका कोई पता ठिकाना ये नहीं, क्या पता उसी डायरेक्शन में फिर से वापस आ जाए, क्या पता ऐसे चली जाए, क्या पता ऐसे चली जाए। मतलब जिसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस, जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या हो, रफ हो, तो उसके, उस पर जो रिफ्लेक्शन होगा उसको बोलेंगे इरेगुलर रिफ्लेक्शन। और जिसका सरफेस जो है वो स्मूथ हो जाए, ऐसे प्लेन पे जो सरफेस, ऐसे प्लेन पे जो रिफ्लेक्शन होगा उसको क्या बोलेंगे, रेगुलर रिफ्लेक्शन। यहाँ तक बात क्लियर हुई, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसका डिफिनेशन देखना चाहते हो तो भाई इसका डिफिनेशन क्या है, regular reflection when the reflecting surface is smooth and well polished. Polish मतलब देखो अच्छी तरीके से पॉलिश्ड, पॉलिश मतलब अगर कोई चीज पॉलिश किया जाता है तो वो क्या होता है, चिकना हो जाता है।
देखो घर में जो डोर लगते होंगे, डोर दरवाजे, उसको पॉलिश करवाया जाता है। मतलब पॉलिश करवाने के बाद देखोगे तो वो एकदम चमकदार हो जाता है, उसमें आप चेहरा देख सकते हो, इतना ज़्यादा चमकने लगता है। तो सिमिलरली वो पॉलिश्ड होगा, मतलब वो एकदम सरफेस स्मूथ हो जाएगा। Then parallel rays falling on are reflected parallel to the one and other the reflecting light goes. ठीक है, the parallel rays falling on it are reflected parallel to the one and other the reflected light goes. मतलब ए, उसमें से जितने भी लाइट इंसिडेंट होगी, देखो ये एक, अगर ये स्मूथ हो रहा है ना, तो अगर दो इसमें से गिर रहा है, अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो इससे जाने वाले लाइन भी क्या होंगे, ये भी एक दूसरे के पैरेलल होंगे। मतलब ये अगर इसके पैरेलल है तो ये भी एक इसके पैरेलल होगा, ये वही बताना चाहते हैं। मतलब अगर हमने दो लाइट पैरेलल गिराई तो जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस वाली लाइट होगी, जो रिफ्लेक्टेड रे होगी, वो भी क्या होगी, एक पैरेलल लाइट की तरह, पैरेलल बीम की तरह जाएगी, पैरेलल रे की तरह दिखेगी। ठीक है, in one partition is the regular figure see below figure, फिलो ये देखो फिगर हमने क्या बताया, फिलो फिगर यहाँ से मिस हो गया है, नहीं तो फिगर भी किया था यहाँ पे, वो आपको अच्छे से दिखता। मतलब ये फिगर हम बना दे रहे हैं, वो इसमें प्रिंट नहीं हुआ, यहीं पे था फिगर। देखो ये था, ये और ये हुआ और ये हुआ। ओके, यहाँ से लाइट आई थी और यहाँ से ये एक ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट का ये क्या था, एक सरफेस था। ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, इरेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है? Irregular reflection, when the reflecting surface is rough, हमने अभी क्लियर किया। Then the parallel rays falling on the reflecting different different direction as shown in below figure. Figure क्या है, फिर से यहाँ पे भी फिगर गया, ओफो, कैसे पीडीएफ बना है भैया। देखो एक ऐसा सरफेस है जिसपे क्या है, बहुत सारे रफ सरफेस है। ठीक है, रफ सरफेस मतलब खुरदरे वाले सरफेस है। इस पे एक लाइट ऐसे गिरी और एक लाइट क्या हुई, एक लाइट जो है वो ऐसे गिरी। इससे जो लाइट गिरेगी देखो ऐसे चली जाएगी, इससे जो लाइट गिरेगी वो ऐसे चली जाएगी। तो आप क्या देख रहे हो, ये जैसे गिरी थी वो ऐसे नहीं गई है। मतलब अगर ये एक दूसरे के पैरेलल गिरी है तो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हुए जा रही है। मतलब अगर कोई लाइट ऐसे सरफेस पे गिर रही है जैसे जिस पे वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं हो पा रहे हैं, दो पैरेलल लाइट बीम, दो पैरेलल लाइट रे अगर किसी सरफेस पे जाके टकराने के बाद पैरेलल नहीं रह जाती हैं तो वो जिस सरफेस पे टकराएँगी वो रफ सरफेस होगा, और इस पूरे फिनोमेनन को बोलते हैं द इरेगुलर रिफ्लेक्शन। कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ एकदम क्लियर, बेसिक बेसिक चीज़ें क्लियर करते जा रहा हूं, आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आता है अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि आपने छोटे छोटे क्लासों में पढ़ा था सर, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। क्या law of reflection? Sir law of reflection क्या होता है? अभी तक जो तुमने छोटे छोटे चीज़ें पढ़ी उसी के बेस पे इन्होंने एक क्या बना दिया, इन्होंने इसी पे एक बेस बन, मतलब इसी के बेस पे इन्होंने एक लॉ बना दिया और वो लॉ का नाम दे दिया light reflection of law of reflection of light. Light का रिफ्लेक्शन के लॉ जो है वो दे दिया। अब इसको सर ये क्या है, इसको जहाँ जानने की कोशिश करते हैं तो ध्यान से देखना। अगर कोई ये अपने पास, अपने पास कोई क्या है, एक सरफेस है, ध्यान से देखो, एक एक चीज़ क्लियर हो रही है, टेंशन नहीं लेना।
लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या बोलता है, अगर कोई प्लेन है अपने पास, क्या है, कोई प्लेन है, ये अपने पास प्लेन हुआ और कोई लाइट रे क्या हो रही है, आ रही है, कोई लाइट रे आ रही है, वो लाइट रे ऐसे आई, ठीक, और ऐसे वापस चली गई, ऐसे आई और वैसे वापस चली गई। और आने के डायरेक्शन को हम ऐसे क्लियर करते हैं और जाने के डायरेक्शन को हम ऐसे बताते हैं। और ये एरो हमेशा आपको ध्यान रखना चाहिए कि ये एरो आप बिना बना, अगर ये एरो आपने इंडिकेट नहीं किया तो आपने ऑप्टिक्स का जो फिगर बना, फिगर बनाया है वो सारा क्या है बनाया है, गलत बनाया है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना। और ये जो स्मूथ, ये जो प्लेन है, ये इसको हमने बहुत स्मूथ लिया है और वेल पॉलिश्ड है, तो पीछे की तरफ क्या दिया गया है, पॉलिश्ड, आगे की तरफ पॉलिश किया गया है और पीछे की तरफ क्या किया गया है, इसको पेंट किया गया है, ठीक है। तो शीशा देखिए, ये एक प्लेन तरह, प्लेन सरफेस है, प्लेन सरफेस मतलब उसमें इधर से रिफ्लेक्शन हो सकता है, पीछे से रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता, ऐसे टाइप का बनाया गया है ये। इस पर कोई क्या है, इस पर कोई लाइट रे गिर रही है, ऐसे वापस चली जा रही है। तो ध्यान से देखना, जिस पॉइंट पे लाइट रेज गिर रही उस पर हमने क्या खींचा, एक नॉर्मल खींचा। नॉर्मल मीन्स सर, नॉर्मल मतलब वही नाम होता है जिसका नाम होता है परपेंडिकुलर। क्या होता है, परपेंडिकुलर। तो हमने इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर खींचा और परपेंडिकुलर खींचते टाइम हमने इसके ऊपर क्या खींचा, एक परपेंडिकुलर खींचा और इसका नाम दे दिया गया, इसका नाम दे दिया गया नॉर्मल। क्या नाम दे दिया गया, नॉर्मल। परपेंडिकुलर को ही तो बोलते हैं नॉर्मल, है ना, ये नॉर्मल। और जो लाइट गिरती है इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे। और जो वापस गई इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड रे। ओके, ये नॉर्मल हो गई, इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टिंग रे हो गया। और इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं सरफेस, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। अब एक बात ध्यान से सुनना कि जो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच जो एंगल बनता है, ध्यान से सुन लो फिर से, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच जो एंगल बनता है, इस एंगल को हम कहते हैं angle of incidence, angle of इंसिडेंट, और इसको रिप्रेजेंटेज किया, रिप्रेजेंट किया जाता है एंगल आई से। क्या? तो हम इसको एंगल आई लिख सकते हैं। और जो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच जो एंगल बना है उसको हम इंडिकेट करते हैं एंगल आर से, और इसका नाम होता है angle of reflection, angle of refraction, reflection. तो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है? आई, और angle of incidence angle R है। तो law of reflection of light क्या बताता है, ध्यान से सुनिएगा। Law of angle, law of reflection of light, पहला लॉ ये बताता है, पहला लॉ ये है कि भैया जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंट होता है, वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के क्या होता है, इक्वल होता है। Angle of incident angle of reflection के इक्वल होता है। और सेकेंड लॉ बोलता है कि जो इंसिडेंट रे होता है, क्या इंसिडेंट रे जो होता है, इंसिडेंट रे जो होता है, और क्या होता है, और इंसिडेंट के बाद क्या आता है, इसके बाद नॉर्मल जो आता है अपना, क्या आता है, नॉर्मल, ठीक है। उसके बाद क्या आता है सर, रिफ्लेक्टेड रे आता है, क्या आता है, रिफ्लेक्टेड रे आता है, रिफ्लेक्टेड रे आता है ना। जो रिफ्लेक्टेड रे आता है वो तीनों, तीनों कहाँ पे होते हैं सर, वो तीनों सेम प्लेन में होते हैं। कहाँ पे होते हैं, सेम प्लेन में। मीन्स अगर इस ब्लैक बोर्ड की बात करें, स्मार्ट बोर्ड की बात करें, तो इस पे जो बना है वो एक, एक प्लेन है कि नहीं, एक, एक प्लेन है। इसी प्लेन पे आपका इंसिडेंट रे भी होगा, इसी प्लेन पे नॉर्मल भी होगा और इसी प्लेन पे रिफ्लेक्टेड रे भी होगा। तो ध्यान से एक बार फिर से सुन लो कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ये बोलता है कि अगर कोई लाइट रे एक मीडियम से आके किसी सरफेस से टकराने के बाद फिर से वापस उसी मीडियम में चली जाती है, तो angle of incidence, angle of incident और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आपस में इक्वल होता है। और सेकेंड लॉ क्या बोला था, सेकेंड लॉ ये है कि एंगल रे ऑफ रिफ्लेक्शन मतलब रिफ्लेक्टेड रे, या फिर अगर देखा जाए स्टार्टिंग में सेकंड लॉ ये बोलता है कि इंसिडेंट रे, क्या incident ray and incident ray के बाद नॉर्मल किससे, normal at a point of incident, normal at a point of incident and the reflected ray जो होते हैं वो एक सेम प्लेन में होते हैं। किसमें होते हैं, सेम प्लेन में होते हैं, मतलब तीनों एक ही प्लेन में लाइज करेंगे। बात क्लियर? तो आप एग्जाम में अगर आ गया तो लिख देना, वैसे भी अब पूछना कम कर दिया है एग्जाम cbse ने कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, नहीं तो भाई, और हाँ आपको याद होना चाहिए, ये होना भी चाहिए।
अब देखो ध्यान से देखो, these law of reflection are applicable किसके किस पे, to all types of reflecting surfaces including spherical surfaces. मतलब ये जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन होगा वो सभी सरफेसेस के लिए क्या होगा, अप्लीकेबल होगा। मतलब हर एक सरफेस पे जिस पे रिफ्लेक्शन हो रहा है उस पे हम ये लॉ लगा सकते हैं। ठीक है, चलो यहां तक क्लियर हो गया होगा। अरे हाँ या ना, पक्का? चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में आपने क्या सीखा, इस वीडियो में सीखा कि व्हाट इज द लाइट और लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन को अच्छी तरीके से सीखा। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्ट, इससे बनने वाले इमेज कैसे बनते हैं। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, bye bye and thank you.